एक इंसान का जीवन हर दिन मोटे तौर पर तीन भागों में बटा होता है। एक भाग में मनुष्य आराम करता है, दूसरे भाग में व्यक्ति अपने व्यक्तिगत या परिवार और समाज के काम यानी personal और social work निपटाता है, और तीसरे भाग में आदमी अपनी आजीविका के लिए काम करता है और जीवन चलता रहता है। इस आधार पर आइए अब स्त्री और पुरुष के जीवन की तुलना करते हैं। एक भाग में दोनों आराम करते हैं, दूसरे भाग में दोनों अपने व्यक्तिक या पारिवारिक और सामाजिक काम निपटाते हैं, और केवल तीसरे भाग में एक दूसरे से मुख्य रूप से भिन्न काम करते हैं। यानी आमतौर पर पुरुष अपनी आजीविका के लिए सामान्यतः कहीं घर से बाहर काम करता है और महिला अपने घर के अंदर अपनी ज़िम्मेदारी अदा करती है। जिन लोगों ने अपनी बुद्धि की लगाम किसी और या किन्हीं और के हाथों में दे रखी होती है, वे समझते हैं और समझाते हैं कि इस्लाम धर्म महिलाओं को घर की चारदीवारी में क़ैद करता है। उन सज्जनों से निवेदन है कि अपनी बुद्धिमत्ता पर विश्वास रखें और कुछ बिंदुओं पर सोच विचार कर लें तो इस दुष्प्रचार को समझने में मदद मिलेगी। नंबर एक, घर कोई कैदखाना नहीं है, बल्कि संसार की सबसे सुरक्षित जगह है और घर पर हर कोई सबसे अधिक सुरक्षित महसूस भी करता है। क्या ऐसा नहीं है? नंबर दो, खुद अगर आपकी मां ने आपको घर पर रहकर पालने के बजाय कुछ और जॉब की होती तो क्या आप उस उच्च स्थान पर होते जहाँ आप आज हैं? नंबर तीन, दुनिया मानती है कि सबसे महानतम स्थान संसार के सभी हृदयों में मां ने पाया है, बाप से भी महान। क्या उसका कारण घर की पवित्र चारदीवारी नहीं है? क्या परिवार का पालन पोषण कोई निकृष्ट काम है? नहीं ना, बल्कि आप खुद इस कार्य को उत्कृष्टतम काम बताएँगे। इस संबंध में समझने के और बहुत से पहलू हैं, उसके बारे में आप भी सोचिए और हमें भी बताइए। इन सामान्य बिंदुओं से ये बात साफ़ है कि जब घर की चारदीवारी जेल नहीं है तो इस्लाम पर लगाया जाने वाला ये इल्ज़ाम एक बेसिर पैर की बात है। वास्तव में संसार को इस्लाम के नाम से डराने की कोशिशें की जा रही हैं, उसकी शिक्षाओं को तोड़ मरोड़ कर प्रस्तुत किया जा रहा है। भला कहीं ऐसा हो सकता है कि अक्ल में ना आने वाली एक भी बात इस्लाम धर्म सिखाता हो? जैसे इस आरोप का खंडन थोड़े से चिंतन मनन से हो गया है, वैसे ही सारी आपत्तियों का समाधान मौजूद है। आप खुद सोच कर देख लीजिए या हमसे पूछ लीजिए। अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही। जल्द मिलते हैं किसी और विषय के संबंध में जानकारी के साथ। अभी दें अनुमति। धन्यवाद।